हेलो फ्रेंड्स, आज हम द लास्ट लेसन का पूरा summary करने वाले हैं। लेसन का मतलब होता है विषय, शिक्षा या पाठ, यानी आखिरी पाठ। उस सवेरे फ्रेंच विद्यालय के लिए बहुत देर से चला। उसे धमकाए जाने का डर था क्योंकि उसके टीचर मिस्टर हैमल ने उनसे पार्टिसिपल्स के विषय में प्रश्न पूछने वाले थे, जबकि वह उसके विषय में पहला अक्षर भी नहीं जानता था। उसने भाग जाने का और खुले में दिन व्यतीत करने की सोची। गर्म चमकीला दिन, चहचहाते हुए पक्षी तथा आरा मशीन के पीछे खुले खेतों में अभ्यास करते हुए प्रशा के सैनिक पर प्रलोभित करने ही वाले थे, लेकिन उसने प्रलोभन को दबा दिया और शीघ्रता से विद्यालय की ओर चला गया। टाउन हॉल के समीप सूचना पट के सामने बहुत भीड़ थी। लोहार वेटचर ने फ्रेंच को इतनी तेज़ी से न जाने को कहा। उसने बालक को विश्वास दिलाया कि वह अपने विद्यालय में समय से पहले ही पहुँच जाएगा। प्रायः विद्यालय आरंभ होने के समय काफ़ी शोरगुल और कोलाहल होता था, लेकिन उस दिन प्रत्येक चीज़ ऐसे शांत थी जैसे कि वह रविवार की सुबह हो। खिड़की से फ्रेंच ने देखा कि उसके सहपाठी पहले ही अपने अपने स्थान पर थे और मिस्टर हैमल अपने बाजू के नीचे लोहे का अपना भयंकर पैमाना यानी लकीर खींचने की पटरी यानी रूलर रखे इधर उधर घूम रहे थे। फ्रेंच ने द्वार खोला और अंदर चला गया। शर्म से उसके चेहरे पर लालिमा आ रही थी और वह बहुत डरा हुआ भी था, लेकिन मिस्टर हैमल ने बहुत ही दया भाव से उसे अपने स्थान पर जाने को कहा। फ्रेंच ने ध्यान से देखा कि उनके अध्यापक यानी मिस्टर हैमल ने अपना सुंदर हरा कोट, झालरदार कमीज तथा छोटी काली रेशमी टोपी पहनी हुई थी। इन सब पर कसीदा कढ़ा हुआ था। वह इन्हें निरीक्षण अथवा पारितोषिक वितरण के दिन पहनते थे। ग्रामीण लोग चुपचाप प्रायः खाली रहने वाली पीछों की सी, आ, पीछे की सीटों पर बैठे हुए थे। प्रत्येक व्यक्ति दुखी दिखाई दे रहा था। वृद्ध हौसर तो एक पुरानी प्रवेशिका यानी वर्णमाला की बच्चों की पुस्तिका भी ले आया था। मिस्टर हैमल ने कहा कि यह अंतिम पाठ था जो वह उन्हें पढ़ाएगा। इसके पश्चात एल्सेस तथा लॉरेन के विद्यालयों में केवल जर्मन भाषा ही पढ़ाई जाएगी। नया अध्यापक अगले दिन आ जाएगा। यह उनका फ्रांसीसी भाषा का अंतिम पाठ था। वह चाहता था कि वे अत्यंत ध्यानपूर्वक रहें।
फ्रेंच को अफसोस हुआ कि उसने अपना पाठ उचित ढंग से याद नहीं किया था। मिस्टर हैमल के जाने की खबर से वर्णनकर्ता यह भूल गया कि उनका पैमाना और वे यानी मिस्टर हैमल कितने क्रूर हैं। अब फ्रेंच की समझ में आया कि मिस्टर हैमल ने अपनी सर्वश्रेष्ठ पोशाक क्यों पहनी हुई थी और गांव के बड़े बूढ़े लोग वहां क्यों बैठे हुए थे। वे अध्यापक की चालीस वर्ष की स्वामी भक्तिपूर्ण सेवा के लिए उनका धन्यवाद करने तथा उस देश के प्रति सम्मान प्रकट करने आए थे जो अब उनका नहीं था। मिस्टर हैमल ने फ्रेंच को सस्वर गाने को कहा, किंतु वह वहां चुपचाप खड़ा रहा। अध्यापक ने उसे नहीं धमकाया। उसने स्वीकार किया कि वह खुद और उसके माता पिता दोषी थे। फिर उसने फ्रांसीसी भाषा के विषय में बातें की कि यह संसार की सबसे सुंदर भाषा, सबसे साफ और सबसे तर्कपूर्ण भाषा है। उसने हमें कहा कि अपने बीच इसकी रक्षा करें और कभी न भूलें। उनकी भाषा उनके कारावास की कुंजी थी। फिर उन्हें व्याकरण और लेखन के पाठ मिले। छत पर कबूतर बहुत धीमे गुटुर गू कर रहे थे। फ्रेंच सोचने लगा कि क्या वे कबूतरों को भी जर्मन में भाषा जर्मन भाषा में गाना गवाएंगे। इस पूरे समय मिस्टर हैमल कुर्सी पर गतिहीन बैठे हुए किसी न किसी वस्तु को देखते रहे। उनकी बहन ऊपर वाले कमरे में ट्रंकों में अपना सामान लगा रही थी क्योंकि उन्हें अगले ही दिन देश छोड़कर जाना था। लेखन के पश्चात उनका इतिहास का पाठ था तथा फिर बच्चों ने मंत्र की भांति उच्चारित किया, बा बे बी बो। वृद्ध हौसर भी रो रहा था। अचानक गिरजाघर के घंटे ने बारह बजाए और तब दोपहर की प्रार्थना हुई। उस क्षण प्रशा के सैनिकों के सैन्य अभ्यास से लौटने की तुरही की ध्वनि खिड़कियों के नीचे से आई। मिस्टर हैमल खड़ा हो गया। वह बोलना चाहता था, लेकिन किसी चीज़ से उसका गला बैठ गया। फिर उन्होंने चौक का एक टुकड़ा उठाया तथा जितने बड़े अक्षरों में वह लिख सकता था उसने श्यामपट्ट पर लिखा, फ्रांस अमर रहे। इसके पश्चात वह रुक गया और दीवार के साथ अपना सिर झुका लिया। बिना कोई शब्द बोले उसने हाथ से ही यह इंगित करने की मुद्रा बनाई कि विद्यालय की छुट्टी हो गई थी और वे जा सकते थे। दोस्तों, इसका पूरा summary कंप्लीट हुआ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।